नमस्कार, मैं हूं भारती। स्वागत है आपका ANIL COMPUTERS की फ्री ऑनलाइन क्लासेस में। आज की क्लास में हम देखेंगे R S C I T internal internal से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। आज हम देखते हैं कुछ Excel से रिलेटेड क्वेश्चंस। तो आइए जानते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, हिंदी और अंग्रेजी में तीस या तीस से अधिक अंक प्राप्त करने वाले छात्र को खोजना चाहते हैं। उपरोक्त सिनेरियो को ध्यान में रखते हुए इसके लिए आप निम्नलिखित में से कौन सा फॉर्मूला प्रयोग करेंगे? जब हमें हिंदी और अंग्रेजी में तीस या तीस से अधिक अंक प्राप्त करने वाले छात्र को खोजना है तो हम फॉर्मूला यूज़ करेंगे एंड का। And C two greater than equal to thirty comma D two greater than equal to thirty. ये फॉर्मूला यहाँ पे उपयुक्त रहेगा और आपको तीस में से तीस आने वाले छात्र इस फॉर्मूले से मिल जाते। नेक्स्ट है, निम्न Excel टूल में से कौन सा टूल एक अंतिम परिणाम से किसी अज्ञात वैल्यू की गणना करने के लिए काम करता है? अंतिम परिणाम यानी अज्ञात वैल्यू की गणना करने के लिए गोलसिक गोलसिक का यूज करेंगे। Excel वर्कशीट निम्न में से किनके संयोजन से बनती है? Excel वर्कशीट वर्कशीट और चार्ट दोनों के मिलकर संयोजन से बनती है। स्क्रीन पर इमेज देखें। आप औसत आयु की गणना करना चाहते हैं। उपरोक्त सिनेरियो को ध्यान में रखते हुए इसके लिए आप निम्नलिखित में से कौन सा फॉर्मूला प्रयोग करेंगे? हमें औसत यानी एवरेज निकालना है तो जो आपको यहाँ पे एक स्क्रीन पे इमेज दिखाई गई है उसमें हमें कौन सा फॉर्मूला यूज़ करना होगा? तो औसत निकालने के लिए हमें एवरेज का फॉर्मूला यूज़ करना होगा। एवरेज लेने के बाद आपको जिस पर्टिकुलर रेंज का एवरेज निकालना है उस रेंज को सेलेक्ट करना है। तो वहाँ पे आपको एवरेज का फॉर्मूला आपको औसत की गणना करने के लिए यूज़ किया जाएगा। नेक्स्ट है, स्क्रीन पर इमेज को देखें। आप अधिकतम आयु की गणना करना चाहते हैं। उपरोक्त सिनेरियो को ध्यान में रखते हुए इसके लिए आप निम्नलिखित में से कौन सा फॉर्मूला प्रयोग करेंगे?
हमें सबसे अधिकतम आयु की गणना करनी है, यानी हमें सबसे ज़्यादा आयु वाले व्यक्ति को या आयु जिसकी सबसे ज़्यादा है उसको हमें निकालना है, तो वो है मैक्स का फार्मूला यूज़ किया जाएगा। मैक्स और जिस पर्टिकुलर रेंज में आपको वो हाईएस्ट एज चाहिए तो वो आपको उस पर्टिकुलर रेंज को ही सेलेक्ट करना। तो सी टू से लेकर सी सेवन तक पूरी रेंज सेलेक्ट की, मैक्सिमम यानी सबसे बड़ी जो डिजिट होगी उसको ये फार्मूला बता देता है। तो सिर्फ मैक्स लिखा जाएगा, मैक्सिमम नहीं लिखा जाएगा, मैक्स। स्क्रीन पर इमेज देखें। अपेक्षित परिणाम के लिए आप सेल सी टू में कौन सा सबसे उपयुक्त फार्मूला लगा सकते हैं। सी टू में हमें यहाँ पे कुछ आंसर दिया गया है। ये कौन से फार्मूला लगाने के बाद इस तरह से आंसर दिया जाता है। चार ऑप्शन दिए गए हैं, right B two five, right B two one five, right five, right B two. हमेशा फार्मूला किस तरह से अप्लाई किया जा रहा है ये बहुत इम्पॉर्टेंट है। तो जब हम सी टू में इस फार्मूले को यूज़ करते हैं तो यहाँ पे फार्मूला लगाया जाएगा right B two comma five, यानी राइट साइड से पाँच तक कैरेक्टर हमें देखने हैं, तो राइट साइड से पाँच कैरेक्टर ये दिए गए हैं। इसमें स्पेस भी काउंट होता है, इसलिए चार तो कैरेक्टर ये और एक पाँच, यानी वो स्पेस। तो इस तरह इस तरह का हमें फॉर्मूला यूज़ करना होता है। एक वर्कशीट में रो तथा कॉलम टाइटल को होल्ड करने के लिए या होल्ड करने हेतु, ताकि जब वर्कशीट को स्क्रॉल किया जाए तो वह स्क्रॉल ना हो, निम्न में से क्या उपयोग करें। जब हमारे पास रो या कॉलम की कोई हेडिंग हमने बनाई हुई है और हम ये चाह रहे हैं कि वो हेडिंग स्क्रॉल ना हो, पूरी शीट स्क्रॉल हो लेकिन वो फर्स्ट वाली रो या फर्स्ट वाला कॉलम स्क्रॉल ना हो, तो उसके लिए हम कौन सा ऑप्शन यूज़ करें? Freeze pane command, unfreeze command, hold title command या स्लिप स्प्लिट कमांड। तो इसमें चारों ऑप्शन में से जो सही आंसर है वो है freeze pane command. Freeze pane command से पर्टिकुलर रो या कॉलम फ्रीज हो जाता है ताकि वह फर्स्ट वाली रो और कॉलम स्क्रॉल नहीं होता है, बाकी पूरा वर्कशीट आप स्क्रॉल कर सकते हैं। नेक्स्ट है एक्सेल दो हज़ार तीन, एक्सेल दो हज़ार सात, एक्सेल दो हज़ार दस फाइल का एक्सटेंशन है।
Excel दो हज़ार तीन, सात और दस का फाइल एक्सटेंशन होता है X L S, X L S X और एक्स एल एस एक्स। तो इसका सही आंसर ये दो हज़ार तीन, सात और दस का फाइल एक्सटेंशन। स्क्रीन पर इमेज देखें, आप सिर्फ जीरो से बड़ी संख्या ही जोड़ना चाहते हैं। उपरोक्त सिनेरियो को ध्यान में रखते हुए इसके लिए आप निम्नलिखित में से कौन सा फॉर्मूला प्रयोग करें। आपके पास एक सिनेरियो दिया गया है, इसे देखें कि सिर्फ जीरो से आपसे बोला गया है कि इसके लिए आप जीरो से बड़ी संख्या ही जोड़ना चाहते हैं। तो यहाँ पे जीरो से बड़ी संख्या जो दे रखी है उन्हें हमें काउंट करना है और इसमें कुछ नेगेटिव मार्किंग भी है, यानी वो जीरो से नीचे वाली। तो हमें जीरो से ऊपर वाली संख्या जब जोड़नी होती है तो हम सम का फॉर्मूला नहीं इस्तेमाल करके सम इफ का फॉर्मूला इस्तेमाल करते हैं। सम इफ और जो रेंज आपको दे रखी है वो रेंज लेनी है और greater than equal to zero, यानी ग्रेटर देन का मतलब है जीरो से ऊपर वाली सारी डिजिट को काउंट करना है, इसलिए सम इफ का फॉर्मूला यूज किया जाता है। तो इसका सही आंसर है sum if A two colon A eight greater than equal to zero. Next है इमेज देखें, आप पंक्ति संख्या रो नंबर खोजना चाहते हैं। उपरोक्त सिनेरियो को ध्यान में रखते हुए इसके लिए आप निम्नलिखित में से कौन सा फॉर्मूला प्रयोग करें। आपको रो नंबर पता करना है, इसमें से पर्टिकुलर जो भी रो नंबर आपको पता करना है तो उसके लिए जो फॉर्मूला दिया गया है वो है सेल। किस सेल का आपको सर्च करना है, cell row comma C two. जिस सेल का आपको पता करना है उसमें आपको रो सी टू देना होगा, तो सेल का फॉर्मूला यूज किया जाएगा। कौन सा चार्ट समय के बढ़ते जो मान के साथ रुझान को आदर्श रूप में दिखता है, जो नियमित समय अंतराल हॉरिजॉन्टल या एक्स पर प्लॉट किए जाते हैं, वो किस टाइप के चार्ट होते हैं? Line chart, pie chart, row chart, column chart. इसका सही आंसर है लाइन चार्ट। Excel में शॉर्ट ऑप्शन किस मेनू में आता है? Excel में शॉर्ट ऑप्शन जो है वो है डेटा मेनू में आता है।
स्क्रीन पर इमेज देखें। सेल सी टू के मान को दो दशमलव बिंदु तक परिवर्तित करना चाहते हैं। इस परिणाम के लिए आप सेल बी टू में कौन सा सबसे उपयुक्त फॉर्मूला लगा सकते हैं? तो इसके लिए हमें जो फॉर्मूला लगाना है वो है round. Round C two comma two. दशमलव के बाद जितने कैरेक्टर, जितने नंबर हमको चाहिए, जितने नंबर की हमें ज़रूरत है, दो, तीन, चार, उतने ही हम कॉमा के बाद में वही नंबर लिखेंगे। तो इसका सही फॉर्मूला यही बनेगा, round C two comma two. जहाँ पे सेमी कॉलन आ रहा है वो गलत है, जहाँ पे इस तरह के ऑप्शन आ रहे हैं वो भी गलत है, और जहाँ पे केवल सी टू यानी एक ही कॉलम नंबर दे रखा है या एक ही सेल नंबर दे रखा है तो भी गलत है, क्योंकि राउंड जो फॉर्मूला है दशमलव के बाद के नंबर डिजिट को दो, एक, तीन, चार में कन्वर्ट करता है। जैसे यहाँ पे चार डिजिट थी तो इसने दो डिजिट में उसको कन्वर्ट कर दिया, क्योंकि हमने सी टू कॉमा टू लिया है इसलिए। तो इसका सही answer round C two comma two है। स्क्रीन पर इमेज देखें, आप सेल बी टू में टैक्स कैलकुलेट करना चाहते हैं। सात प्रतिशत कैलकुलेट करने के लिए आप सेल बी टू में कौन सा फॉर्मूला लगा सकते हैं? जब हमें टैक्स कैलकुलेट करना है तो प्रतिशत निकालना है, तो प्रतिशत निकालने के लिए ये सारे ही ऑप्शन सही हैं। ए टू अगर हम मल्टीप्लाई करते हैं सेवन परसेंट से तो भी हमारा आंसर सही आएगा, और ए टू मल्टीप्लाई करते हैं ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो सेवन से तो भी हमारा सही आंसर आएगा, और A two percentage seven out of hundred करते हैं तो भी हमारा परसेंटेज तो भी हमारा आंसर सही आएगा। तो इसलिए इसका सही आंसर है उपरोक्त सभी। नेक्स्ट डे स्क्रीन पर इमेज देखें। अपेक्षित परिणाम के लिए आप सी कॉलम में कौन सा सबसे उपयुक्त फॉर्मूला लगा सकते हैं? वो है प्रॉपर बी टू। अगर हमें किसी भी स्मॉल कैरेक्टर को प्रॉपर में, यानी फर्स्ट लेटर कैपिटल में हो और बाकी रनिंग में हो, तो उसके लिए हमें सबसे सही जो फार्मूला यूज़ करना है वो है प्रॉपर बी टू वाला। इसमें प्रॉप नहीं होता है, प्रॉप बी टू नहीं होता है, प्रॉपर बी नहीं होता है, क्योंकि उसमें दो कॉलम और रो दोनों होता है। तो प्रॉपर बी टू, इसमें बी उसका कॉलम नंबर है और टू उसका रो नंबर है, तो प्रॉपर बी टू बनेगा। यानी किसी एक पर्टिकुलर सेल को अगर हमें कन्वर्ट करना है प्रॉपर में, यानी सही क्रम में उसको लिखना है, तो प्रॉपर का फॉर्मूला यूज़ किया जाता है। इसलिए इसका सही आंसर होगा प्रॉपर बी टू। अगर आप सेल एफ फाइव में formula equal to sum E three colon E fourteen copy करते हैं तो क्या होता है? जब हम पर्टिकुलर किसी भी सेल में कोई फार्मूला रखते हैं और उसको हमें किसी दूसरे सेल में कॉपी करना होता है तो उसका आंसर होगा cell result sum E three colon E four fourteen. Same वही कॉपी हो जाएगा किसी दूसरी सेल में। स्क्रीन पर इमेज देखिए। अपेक्षित परिणाम के लिए आप सेल सी टू में कौन सा सबसे उपयुक्त फॉर्मूला लगा सकते हैं? सी टू सी टू में कौन सा फॉर्मूला लिया जा सकता है? देखो यहाँ पे जो सी टू में फॉर्मूला लगाया गया है वो कौन सा फॉर्मूला है? यहाँ पे राहुल जैन नाम दे रखा है, यहाँ पे राहुल ही है। इसका मतलब ये है कि यहाँ पे लेफ्ट का फॉर्मूला यूज किया गया है और सबसे परफेक्ट जो फॉर्मूला है वो है left B two comma five, क्योंकि उसमें आपको उस सेल एड्रेस को लेने के बाद कितने कैरेक्टर आपको रखने हैं वो आप नंबर पीछे दे सकते हैं। जैसे फाइव तो फाइव आ गया, R A H U L five है कैरेक्टर, लेफ्ट साइड से फाइव कैरेक्टर हमने सर्च कर। लेफ्ट फाइव भी गलत है, left B two one five भी गलत है, left B two zero five भी गलत है। सही जो फॉर्मूला है left B two comma five. एक सेल को एडिट कर सकते हैं, पर्टिकुलर एक सेल को हमें अगर एडिट करना हो तो क्या कर सकते हैं? एक सेल को एडिट करने के लिए हम ये सारे ही ऑप्शन यूज कर सकते हैं। फॉर्मूला बार पर क्लिक कर सकते हैं, सेल पर क्लिक कर सकते हैं, एफ टू की प्रेस कर सकते हैं, या फिर सारा, यानी उपयुक्त सभी इसका सही आंसर है। यदि कोई लेबल बहुत लंबा है और वह सेल में फिट नहीं हो रहा है तो आप क्या करें? अगर पर्टिकुलर एक सेल में लेबल बहुत ज़्यादा लंबा होता है तो हम कॉलम की साइज को बढ़ा देते हैं। कौन सी कमांड चुनी हुई सेल रेंज को प्रिंट करने के लिए उपयोग में ली जाती है? चुनी हुई सेल रेंज को प्रिंट में लेने के लिए जो ऑप्शन यूज लिया जाता है वो है सेट प्रिंट एरिया। जितना पार्ट आप चाहते हैं उसको सेट करके आप प्रिंट में ले सकते हैं। तो उसका सही आंसर है सेट प्रिंट एरिया।
तो ये थे हमारे कुछ क्वेश्चन Excel से रिलेटेड, तो इनको आप ज़रूर देखें। धन्यवाद।
आप किस टॉपिक के बारे में नया वीडियो देखना चाहते हैं, कौन से टॉपिक पर वीडियो आपके लिए फ़ायदेमंद हो सकता है, नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। यह वीडियो अपने ऐसे साथियों को ज़रूर शेयर करें जिनके लिए ये फ़ायदेमंद हो सकता है। इस तरह के और भी नए वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, साथ ही बेल आइकन पर क्लिक करें। यह वीडियो थोड़ा भी पसंद आया हो तो इसे तुरंत लाइक करें। वीडियो को ध्यानपूर्वक देखने और चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए मैं भारती अपनी पूरी टीम की ओर से आपका बहुत बहुत धन्यवाद एवं अभिनंदन करती हूँ। जय हिंद।